नमस्कार बच्चों, मैं फिर एक बार आपके सामने उपस्थित हूँ। मेरा नाम रजिया बेगम, ZPHS Chintakani से नवी कक्षा का दसवां पाठ अमरवाणी का दूसरा भाग पढ़ाने के लिए। पहले भाग में हम कबीर के दोहों के बारे में और कवि के बारे में जान चुके थे। मैं समझती हूँ कि पहला भाग आपको अच्छी तरह से याद रहा होगा। ये जानने के लिए मैं आप लोगों से कुछ प्रश्न पूछती हूँ, ध्यान से सुनकर उत्तर दीजिएगा, ठीक है? आप लोग तैयार हैं ना बच्चों? अच्छा, पहला प्रश्न, कबीर किस शाखा के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं? हाँ, बिल्कुल सही कहा बच्चों, कबीर ज्ञानमार्गी शाखा के प्रमुख कवि हैं। कबीर की वाणी का संग्रह क्या है? हाँ बच्चों, बिल्कुल सही उत्तर, कबीर की वाणी का संग्रह बीजक है। अब तीसरा प्रश्न, कबीर की भाषा को क्या कहते हैं? हाँ बच्चों, वही कबीर की भाषा को सधुक्कड़ी कहते हैं। वाह बच्चों, क्या बात है, आप सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत खूब दिए हैं। अब हम पाठ की ओर चलते हैं। पिछले क्लास में हम पाठ का उद्देश्य पढ़ चुके थे। फिर एक बार पाठ का उद्देश्य को दोहराएंगे। नैतिक भावनाओं या नैतिक मूल्यों का विकास करना ही पाठ का उद्देश्य है, है ना बच्चों? आखिर नैतिक मूल्य क्या होते हैं, बताओ। हमें कौन सा कार्य करना है और कौन सा नहीं करना है, क्या सही है क्या गलत है, यानी हमें उचित अनुचित आचार व्यवहार का ज्ञान कराते हैं, यही नैतिक मूल्य है। जैसे सच बोलना, ईमानदारी से रहना, दया, सहानुभूति, बड़ों के प्रति आदर भाव रखना आदि। बच्चों, अब हम जो दोहे सीखने जा रहे हैं उस दोहे के कवि भी नीति संबंधित दोहे लिखने में पटु थे। పిల్లలు, లాస్ట్ క్లాస్లో మనం నైతిక విలువలను వికసింపజేయడమే ఈ పాఠం యొక్క ముఖ్య ఉద్దేశం అని చదువుకున్నాం కదా. మరి నైతిక విలువలంటే మనం ఏ పని చేయవచ్చు, ఏది చేయకూడదు, ఏది మంచి, ఏది చెడు అనే విచక్షణను కలిగి ఉండడమే నైతికత. ఉదాహరణకు నిజాన్ని మాట్లాడడం, నిజాయితీగా ఉండడం, దయ, సహానుభూతిని కలిగి ఉండడం, పెద్దలను గౌరవించడం, ఇవన్నీ కూడా నైతిక విలువలే. ఇప్పుడు మనం నేర్చుకోబోయే పాఠంలోని కవి కూడా నీతి పద్యాలను తనదైన శైలిలో చెప్పడంలో ప్రసిద్ధి చెందినవారు. अब हम पाठ के कवि के बारे में जानेंगे। कवि परिचय। कवि वृंद का पूरा नाम वृंदावन दास है। इनका जन्म सन 1643 में हुआ। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं वृंद सतसई समेत शिखरचंद, भाव पंचाशिका, पवन पचीसी, हितोपदेश संधि, वचनिका, सत्य स्वरूप, यमक सतसई, हितोपदेशाष्टक, भारत कथा आदि। इनकी रचनाओं में नीति वचनों की सुगंध है। इनका निधन सन 1723 में हुआ। कवि परिचय का विवरण। कवि वृंद का पूरा नाम वृंदावन दास है। इनका जन्म सन 1643 में मथुरा के आसपास एक छोटा सा गांव मेड़ता माना जाता है। 10 वर्ष के उम्र में वे काशी आए थे। ताराजी नामक एक पंडित के पास रहकर साहित्य संबंधित ज्ञान प्राप्त किया और काव्य रचना सीखी। मुगल सम्राट औरंगजेब के यहाँ ये दरबारी कवि रहे। इनकी प्रमुख रचनाएं ये है वृंद सतसई, समेत शिखरचंद, भाव पंचाशिका, पवन पचीसी, हितोपदेश संधि, वचनिका, सत्यस्वरूप, यमक सतसई, हितोपदेशाष्टक, भारत कथा आदि।
मुख्य रूप से इनका बड़प्पन यह है कि इनकी रचनाओं में नीति वचनों की खुशबू मिलती है। वृंद के दोहे नीतिपरक और उपदेशात्मक होते हैं। इनका निधन सन 1723 में हुआ। अब हम कवि वृंद जी से लिखे हुए दोहों को समझने का प्रयास करेंगे। अच्छा बच्चों, आगे चलते हैं दोहों की ओर। पहला दोहा। उत्तम जन के संग में सहजे ही सुख भासी, जैसे नृप लावे तर लेत सभा जनवासी, लेत सभा जनवासी। उत्तम जन के संग में सहजे ही सुख भासी, जैसे नृप लावे इतर लेत सभा जनवासी। इस दोहे में वृंद कहते हैं, उत्तम यानी अच्छे महान गुणों वाले लोगों के साथ रहने से सहजे ही सुख भासी, सहज सहज से ही हमें सुख मिलता है, आनंद मिलता है, क्योंकि अच्छे लोगों के साथ रहने से हमें भी अच्छे आदतें होती हैं। इसका उदाहरण बताते हुए वृंद कहते हैं, जैसे नृप लावे इतर, जब राजा इत्र यानी सुगंध लेप लगाकर सभा में प्रवेश करते हैं तो लेत सभा जनवासी, उस इत्र की खुशबू केवल राजा को ही नहीं बल्कि सभा में जितने लोग हैं वे सब उसका सुगंध का सुख लेते हैं, अर्थात वे इत्र का अनुभव करते हैं। इसी तरह हम अच्छे लोगों से दोस्ती करने से हमें भी अच्छी आदतें होती हैं। इसी संदर्भ में मुझे ये कहावत याद आता है, आप भला तो जग भला। పిల్లలు, ఈ దోహాలో వృంద ఏమంటున్నారంటే, మంచి వ్యక్తుల సాన్నిహిత్యంలో ఉండడం వలన మనకు సహజంగానే సుఖం కలుగుతుంది. ఎందుకంటే మంచి వ్యక్తులతో మనం ఉన్నట్లయితే మనకు కూడా మంచి అలవాట్లు వస్తాయి. దీనికి ఉదాహరణగా కవి ఏం చెప్తున్నారంటే, రాజు మంచి సువాసన కలిగిన సెంట్ లేదా పెర్ఫ్యూమ్ రాసుకొని సభలోకి వచ్చినప్పుడు ఆ సువాసన కేవలం రాజుకి మాత్రమే కాదు, తనతో పాటు సభలో ఉన్న వారందరూ కూడా ఆ పరిమళాన్ని ఆస్వాదిస్తారు.
అదేవిధంగా మంచి వ్యక్తులు తమ చుట్టూ ఉన్న వారిని కూడా మంచి మార్గంలో నడిచేటట్లుగా ప్రభావితం చేస్తారని ఈ పద్యం యొక్క భావం. కాబట్టి పిల్లలు, మనం కూడా మంచి వాళ్ళతో స్నేహం చేస్తే మంచి లక్షణాలు అలవడతాయి.
भावार्थ, इस दोहे में वृंद जी कहते हैं कि अच्छे और महान गुण वालों के सांगत्य से सदा सुख ही मिलता है। इसी का उदाहरण वे इस तरह देते हैं। राजा सभा में इत्र लेकर आते हैं तो उस सुगंध का सुख सभी सभासद लेते हैं, अर्थात वे इत्र का अनुभव करते हैं।
अब हम दूसरा दोहा पढ़ेंगे और समझेंगे। करे बुराई सुख चाहे, कैसे पावे कोई, रोपे बिरवाग को आम कहाँ ते होय, आम कहाँ ते होय। करे बुराई सुख चहे, कैसे पावे कोई, रोपे बिरवा आक को आम कहाँ ते होय। कवि वृंद कहते हैं, करे बुराई सुख चहे। कोई भी व्यक्ति किसी की बुराई करके यानी किसी को कष्ट देके सुख पाना चाहता है तो कैसे पावे कोई, वह कैसे संभव हो सकता है? अर्थात दूसरों को बुरा करके सुख पाना असंभव है। उदाहरण बताते हुए कवि कहते हैं कि रोपे बिरवा आक को, हम आक का पौधा लगाकर आम कहाँ ते होए, आम के फल कैसे प्राप्त कर सकते हैं? अर्थात हम जो बोते हैं उसी का ही फल पाते हैं। अगर हम आक का पौधा लगाए तो आक के फल ही मिलते हैं, आम का पौधा लगाए तो मीठे मीठे आम के फल प्राप्त करते हैं। उसी तरह भलाई करके करने से ही सुख मिलता है, बुराई करने से नहीं। एक कहावत है ना, जैसा करेगा वैसा भरेगा।
ఈ దోహాలో వృంద్ ఏమంటున్నారంటే, ఒకరికి కీడు చేసి అంటే ఒకరిని కష్టపెట్టి దానికి బదులుగా మనం సుఖాన్ని ఆశిస్తే అది ఎలా దొరుకుతుంది? దొరకదు కదా. మనం జిల్లేడు మొక్కని నాటి తీయని మామిడి పండ్లు కావాలంటే ఎలా వస్తాయి?
మనం జిల్లేడు మొక్క నాటితే జిల్లేడు కాయల్నే పొందుతాం. అలాగే మామిడి మొక్కని నాటితే తీయని మామిడికాయల్ని పొందవచ్చు. అంటే మనం ఏ విత్తనాన్నైతే నాటుతామో అదే ఫలాన్ని పొందుతాం. అదేవిధంగా ఎదుటివారికి కీడు చేసి మంచిని ఆశించకూడదు. మనం ఇతరులకు మంచి చేస్తే మనకు కూడా మంచి జరుగుతుంది. కాబట్టి తోటి వారికి సహాయం చేసే మంచి గుణాన్ని చిన్నప్పటి నుండే అలవాటు చేసుకోవాలి. वृंद जी कहते हैं कि कोई भी बुराई करके सुख चाहे तो वह कैसे मिल सकता है। अर्थ है कि बुरा करके सुख पाना असंभव है। उदाहरण देते वृंद कहते हैं कि आक का पौधा लगाकर आम का फल प्राप्त करना कैसे संभव होता है। उसी तरह भलाई करके ही सुख प्राप्त करना है, बुराई करके नहीं। अब हम वृंद जी के तीसरे दोहे को पढ़कर अर्थ ग्रहण करने का प्रयास करेंगे।
करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान, सिल पर परत निशान।
करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। कवि वृंद इस दोहे में अभ्यास का महत्व बताते हुए वे कहते हैं कि करत करत अभ्यास ते, हम अभ्यास करने से सब कुछ मिलता है। जड़मति होत सुजान, यानी मंद बुद्धि भी अभ्यास करने से सुजान पंडित बन सकता है। उदाहरण बताते हुए कवि कहते हैं कि रसरी आवत जात ते, रस्से की बार बार रगड़ से सिल पर परत निशान, सिल पर यानी पत्थर पर निशान पड़ जाता है। देखो बच्चों, पत्थर पर निशान पड़ना कितना मुश्किल है, फिर भी बार बार की रगड़ से पत्थर पर भी निशान पड़ता है। इसी तरह अभ्यास करके करने से मूर्ख भी ज्ञानी बन सकता है। अर्थात अभ्यास करने से हम सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। परीक्षा में अच्छे अंक भी प्राप्त करता का, प्राप्त करते हैं, है ना बच्चों? ఈ దోహా మన విద్యార్థులకు ఎంతో ఉపయోగకరమైంది. దీనిలో సాధన, ప్రాక్టీస్ యొక్క ప్రాముఖ్యతను కవి వివరించారు.
సాధన చేయగా చేయగా ఏమీ రానటువంటి మూర్ఖుడు కూడా పండితుడు కాగలడు. కొందరికి ఒకసారి చదవగానే అర్థమవుతుంది, మరికొందరికి మళ్ళీ మళ్ళీ చదవాల్సి వస్తుంది. అయినా నిరాశపడాల్సిన అవసరం లేదు, ఎందుకంటే ప్రయత్నం చేయగా చేయగా అదే వస్తుంది. ఏ విధంగానైతే బండరాయి మీద తాడు యొక్క రాపిడి వలన గుర్తులు పడతాయో, అంటే వెనకటికి అంగబావులు ఉండేవి. బావిలో నీళ్లు తోడడానికి అటు ఇటు రాయిని వేసేవారు. అలా రాయి మీద నుండి తాడుతో నీటిని తోడేవారు. నిత్యం నీటిని తోడడం మూలంగా ఆ తాడు రాపిడికి బండరాయి మీద తాడు గుర్తులు పడేవి. అంటే ఒక తాడు కఠినమైన రాయిని అరగదీసినప్పుడు అభ్యాసం చేయగా చేయగా మనం ఏ విద్యలోనైనా రాణించలేమా? సాధన చేస్తే ఈ ప్రపంచంలో సాధ్యం కానిది అంటూ ఏదీ లేదు, అవునా? కాబట్టి పిల్లలు, మీరు కూడా సాధన చేసి పరీక్షల్లో మంచి ఫలితాలను సాధించండి. वृंद जी इस दोहे में अभ्यास का महत्व बताते हैं। वे कहते हैं कि अभ्यास से हम सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। इस विषय का उदाहरण वे इस तरह देते हैं। रस्सी की बार बार रगड़ से शिला पर भी निशान पड़ जाता है। इसी तरह अभ्यास करते करते मूर्ख भी ज्ञानी बन सकता है। अब हम पाठ में आए हुए नए शब्दों के अर्थ जानेंगे। संग సాంగత్య సాంగత్యము, నృప్ రాజా రాజు, ఇతర్ సుగంధలేప్ సెంటు, చహే చాహ్ కోరిక, పావే పానా పొందుట, రోపే బోనా నాటుట, బీర్వా పౌధ మొక్క, ఆక్ మదార్ జిల్లేడు చెట్టు, జడమతి మూర్ఖ్ మూర్ఖుడు, సుజాన్ పండిత్ పండితుడు, రసరి రస్సీ తాడు, సిల్ పత్థర్ రాయి, నిశాన్ చిహ్న్ గుర్తు. अब हम चलते हैं पाठ में आए हुए व्याकरण अंशों की ओर। भाषा की बात पाठ्यपुस्तक में देखो, जड़मती शब्द जड़ और मती शब्दों के जोड़ने पर बना है। ऐसे ही कुछ और शब्द बनाइए। बच्चों, हम सब मिलकर प्रयास करेंगे कुछ और शब्द बनाने के लिए।
जड़ाऊ, जिसमें रत्न और मोती आदि जड़े हो। जड़ पदार्थ, अचेतन पदार्थ। जड़ काला, जाड़े की मौसम। जड़हीन, जिसके जड़ कमज़ोर होते हैं। ठीक है बच्चों, यहाँ कुछ प्रश्न दिए हुए हैं। प्रश्नों के नीचे चार विकल्प भी दिए गए हैं। आपको सही विकल्प चुनना होगा। ठीक है। संग शब्द का अर्थ पहचानिए। ए शत्रुता, बी मित्रता, सी युद्ध, डी मौन। इनमें से कौन सा सही है? हाँ बच्चों, बी मित्रता। बुराई में प्रत्यय पहचानो। बुराई में प्रत्यय पहचानो। ए ई, बी बू, सी बुरा, डी आ। कौन सा सही है बच्चों? हाँ, ये ई सही है। बुराई में प्रत्यय ई। तीसरा प्रश्न, वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध को पहचानिए। ए अभ्यास, बी सुख, सी नुरुप, डी भूख। कौन सा सही है? हाँ, सी नुरुप। नुरुप नहीं, नृप। चौथा प्रश्न, रोपना का समानार्थी शब्द यह है। ए बीज, बी बोना, सी बिल, डी बीतना। कौन सा सही है बच्चों? हाँ, बिल्कुल ठीक, बी बोना। पांचवा प्रश्न, करत करत अभ्यास ते, इसमें रेखांकित शब्द को पहचानो। करत करत के नीचे रेखांकित किया हुआ है, यह कौन सा शब्द है? ए पुनरुक्ति शब्द, बी कारक, सी संज्ञा, डी सर्वनाम। बिल्कुल सही बच्चों, ये पुनरुक्ति शब्द है। बच्चों, हम इस पाठ में कबीर और रुंद के दोहों को पढ़े और समझे। देखो ना बच्चों, दो पंक्तियों के दोहों में कितना विस्तृत अर्थ बताया गया है। यही उनकी प्रत्येकता है। बच्चों, पाठ में आए हुए सभी अंशों को आप अपने नोट्स में लिख लीजिए, ठीक है।
आइए अब अभिव्यक्ति सृजनात्मकता के अंतर्गत यहाँ एक प्रश्न दे रही हूँ। इसका उत्तर लिखकर आप अपने हिंदी अध्यापकों से जांच करवाइए। प्रश्न यह है, हमें किन प्रयत्नों से सफलता मिल सकती है?
धन्यवाद।